हेलो हाई नमस्कार कैसे हैं आप सभी दोस्तों ये दुनिया बेहत खूबसूरत है जिसकी खूबसूरती को देखा और महसूस किया जा सकता है हम आज आधुनिक हो गए हैं पक्के घरों में रहने लगे हैं रोड बन चुके हैं अलग अलग दरह के वाहन बन चुके हैं टेकनोलोजी के एक शेत्र में भी हमने खूब तरक्की की है परंतु प्राचीन समय में प्रिथ्वी पर केवल पहाड, नदी, खूबसूरत रिश्य, जंगल आदी हुआ करते थे अरे-अरे, हुआ करते थे नहीं, अभी भी हैं लेकिन पहले से बहुत कम आज हम कुछ ऐसे दस वनों के बारे में जानेंगे जो अपने आप में खूबसूरत और रहस्य मैब भी है तो दोस्तो, स्वागत है आपका आपकी अपने चैनल टॉप 10 हिंदी पर और अगर आप हमारे चैनल से पहली बार जोड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं तो चलिए दोस्तो, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो दस, काला जंगल ये काला वन जर्मनी में स्थित है इस जंगल में पेड़ बेहत करीब करीब और घने हैं जिसके कारण सूरज की करने जंगल के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है लोगों के बीच में बहुत सारी कहानिया भी वशूर है जिन में से कुछ बिना सरवाले आदमी की है और कुछ छोटे बच्चे से संबंधित है पर आप घबराये मत यारो ये सिर्फ कहानिया ही है क्योंकि इसके आसपास बहुत सारे गाउ है और बहुत से लोग यहां हाइकिंग पर भी जाते है वास्तों में इस जंगल का नाम आउकी घरा जंगल है ये बेहत ही खूबसूरा जंगल है और यहां का नजारा काफी प्यारा है दूर से देखने पर यहां पेडों का समुंदर दिखाई पड़ता है यहां पर भी सूरज की किरने जंगल के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है यहां पर आपको चिडियों की चहचाहट और अलग-लग पक्षियों की आवाजे सुनने को बहुत कम बिलेंगी क्योंकि यहां पर बहुत कम वन्यजीव है यहां पर कमपस भी सही से काम नहीं कर पाता है जिससे आपको सही दिशा का पता नहीं चल पाता है मैं तो आपसे कहूंगा कि आप यहां जाईए और बस जाईए चलिए मजाग बहुत हुआ मैं तो आपको ये कहना चाहूंगा कि ऐसी जगह पर आप अपनी सेफटी का बेहत ख्याल रखें इस जंगल का वास्तविक नाम हैलर बॉस जंगल है ये एक अद्भु जंगल है जो की पेल्जियम सिटी में स्थित है इस जंगल की एक खास बात है इसका कारपेट यानी जमीन है जो की खूबसूरत नीले बेल फूलों से ढखा और सजा रहता है इस जंगल का नजारा वसंत के मौसम में और उभर कर सामने आता है यहाँ पर लोगों को इसका भ्रमण कराने के लिए दोनों सरकारी तथा प्राइविट वाहन चलते हैं तो आप लोग आसानी से इस जंगल की खूबसूरती का अनंद उठा सकते हैं और इस जंगल में आधुने की करण के साथ-साथ यहाँ पर आपको रेस्टरॉंट्स वे होटेल्स भी मिल जाते हैं जो आपकी सुविधाओं को बढ़ा देते हैं साथ-सेक्रेट फॉरेस्ट यानी धार्मिक जंगल ये जंगल में घहल लेके माफलंग गाओं के पास पूर्वी खांसी पहाड़ियों पर स्थित है और खेतों से भी घिरा हुआ है इसे एक बेहत पवित्रवन माना जाता है इस जंगल में कई पीड़ों को प्राचीन और काफी वर्षों पुराना माना जाता है इस जंगल में कई औशधिये पौधे भी हैं जिनसे कई बीमारियों का निवारणत किया जाता है जैसे कैंसर आदी यहाँ पर रुदराक्ष के पेड़ भी पाय जाते हैं जिने भगवान शिफ का ही एक रूप माना जाता है स्थानिय लोगों की माने तो जंगल में एक देवता रहता है जो बाग या तेंदुवे के रूप में रहता है जिसका नाम लिस्सा है इस जंगल को घूमने के लिए आपको एक गाइड करना ज़रूरी है यानि कुटिल जंगल ये जंगल पॉलेंड में स्थित है इस जंगल में 1930 में देवदार के लगभग 400 पेड लगाए गए थे और जो वो बड़े हुए तब उनकी आकरिती कुछ विचित्र थी यार सही कहूं तो मुझे ये पेड उल्टे question mark की तरह नजर आते है जो मुझसे कुछ न कुछ question पूछते ही रहते है भाई चाहे जैसे भी हो पर ये देखने में बेहत खुब सूरत लगते है और मन करता है इने घंटों तक बस यो ही देखते रहे ये ठीक ऐसे ही दिखते हैं जैसा आप इन तस्वीरों में देख पा रहे हैं पांच सुन्दरबन forest हाँ दोस्तों तो ये जंगल है जिसे हम में से सब या फिर काफी लोग वाकिफ होंगे हाँ दोस्तों तो ये जंगल से तो हम सब या फिर काफी लोग वाखिफ होंगे हरे जानते भी क्यों नहीं होंगे आखिर बचपन में टीचर ने मार मार कर याद जोगराया था सुन्दरबन दुनिया का सबसे बड़ा मैन ग्रूव बन है भारत और मांगलादेश दोनों ही देशों का सब भागय है कि सुन्दरबन दोनों देशों में स्थे थे इस जंगल में बहुत सारे सुन्दर पेड़ हैं जो रात को चमकते हैं जिस वजह से इस जंगल का नाम सुन्दरबन पड़ा था ये एक ऐसी जगहे जहाँ पर पाँच नदिया, गंगा, ब्रह्मवुत्र, हुगली, पद्मा और मेघना आपस में मिलती हैं यहाँ पर आपको हर तरह कवन्यचीव देखने को मिल जाएगा जैसे बाग, हाथी, बंदर, चिंपैंजी, आधी चार, मौस स्वांप, रोमानिया रोमानिया में काई और दलिया जंगल है आप इन जंगलों की सटीक जगह को गूगल मैपस पर भी नहीं ढूंड सकते क्योंकि पूरा रोमानिया बेहत खूपसूरत और शांदार जंगलों और पहाडों से भरा हुआ है इन में से कई जंगलों में काई और दल्दल भी है तो आपको कभी भी रोमानिया गूमने का मन हो तो इन जंगलों में जरूर गूमिएगा पर हाँ अपनी सेफटी का पूरा ख्याल रखते हुए तीन तो तीसरे नमबर पर आता है ताइपिंक शान रास्ट्री वन ताइपिंक शान ताइवान में स्थित है यहाँ के मौसम में वोईश्चर रहता है जिसके कारण यहाँ भारी वर्षा होती है यह वन एक विशाल पहाडी क्शेत्र में फैला हुआ है यहां की नदियां, खाडी, सुन्दर हरियाली, जील आदी आपको अपनी ओरा कर्शित करती है यहां पर आप हाइकिंग भी कर सकते हैं यह कहना गलत नहीं होगा कि यह बेहत रोमांटिक वेर रोमांचिक जगा है यहां पर घूमने में आपको कभी ना भूलने वाला अनुभव ग्यात होता है और जरेटा जंगल कॉर्बिया नैशनल पार्क का एक हिस्सा है यह वन स्पेन में स्थित है इस जंगल को एक रहस्वाई हवा देता है इसके प्राचीन पेड दुबला धुंदला वाता वरना दी भाई मुझे तो इसा देखकर ऐसा लगता है कि यह कोई जादूई वन है जिसमें बेहत खूबसूरत आकार के पेड़ है चोटी सी पतली सी नदी की धारा बहती हुई है और संत्री रंग के पत्ते जमीन पर विखरे हुए हैं जो इसे बेमिजाल खूबसूरती में शामिल करते हैं एक तसिंगी फॉरिस्ट ये जंगल मेडगासकर में स्थित है तसिंगी इस नावकर्थ नुकीला लंबा पतला होता है आप इसके नाम से ही जंगल के बारे में काफी जानकारी जुटा सकते हैं जी हाँ इस जंगल में लंबे पतले और नुकीले पहाड है सिंगी वन एक और विश्वसनी एक शित्र है जो पृत्वी से निकलने वाले तेज चूना पत्थर चटानों से बना है हाँ आप इसको चाकू के वन के रूप में भी जान सकते हैं तो दोस्तों ये थे दस रहस्यमई जंगल तो ऐसे ही रोमांचिक वीडियो और जानकारी के लिए हमारे चैनल से जोड़े रहें और चैनल की प्लेलिस्ट में ऐसी ही और इंटरेस्टिंग और रहस्यमई वीडियो देखें तो हमारे अगले वीडियो तक आप से हम इचासत लेते हैं तक तक के लिए धन्यवाद कि अगले बड़े वीडियो देखें